दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं कक्षा 11 के विश्व इतिहास विषय का अध्याय 9, जिसका नाम है औद्योगिक क्रांति। और आज हम आज के भाग भाग 9 में पढ़ेंगे, इसकी कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर पर चर्चा करेंगे और इस भाग में भाग में हमने शामिल किए हैं लघुत्तरात्मक और निबंधात्मक प्रश्नों को। इससे पहले का जो भाग था उसमें हमने इसके वस्तुनिष्ठ प्रश्नों पर और इसके अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों पर चर्चा कर ली थी। इससे पहले कि हम इस भाग को शुरू करें, हमेशा की तरह आपको बता देते हैं कि जो लघुत्तरात्मक और निबंधात्मक जो प्रश्न है उनमें तथ्य तो होते ही हैं, लेकिन इसके अलावा ये जो प्रश्न होते हैं ये आपकी समझ पर आधारित होते हैं। इन्हें आपको अपने हिसाब से इनके उत्तर लिखने होते हैं, लेकिन जिन बातों का समावेश आपको अपने उत्तर में करना है उनको यहाँ हम आपको बताते हैं। जो मुख्य मुख्य बिंदु है उनके बारे में आपको यहाँ बताया जाता है। हाँ, आपकी जो उत्तर लेखन की जो शैली है वो आपकी स्वयं की हो सकती है, आप चाहे कैसे भी लिख सकते हैं, आप चाहें तो उसे पैराग्राफ वाइज उत्तर लिख सकते हैं या फिर अपना उत्तर आप बिंदुवार भी लिख सकते हैं। लेकिन हम जो यहाँ बिंदु आपको बताते हैं, जो महत्वपूर्ण तथ्य बताते हैं, वो आपको अपने उत्तर में अवश्य शामिल करने होते हैं। और कौन कौन से शब्दों को या किस तरह की चीज़ें आपको उत्तर में लिखनी होती है वो हम जब इस पर डिस्कस कर रहे होते हैं, चर्चा कर रहे होते हैं, तब आपको बता दिए जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले लेंगे हम लघुत्तरात्मक प्रश्नों को। लघुत्तरात्मक प्रश्नों में पहला प्रश्न है, औद्योगिक क्रांति में ब्रिटेन में ही, औद्योगिक क्रांति जो थी ब्रिटेन में ही क्यों हुई? ब्रिटेन में ही क्यों हुई थी? आपको पता है दोस्तों, औद्योगिक क्रांति जो थी सर्वप्रथम कहाँ हुई है? ब्रिटेन में हुई है। इसका पहला चरण इसलिए ब्रिटेन, पहले चरण का जो अगुवा है वो ब्रिटेन को ही माना जाता है। तो प्रश्न यही है कि ये आखिर ब्रिटेन में ही क्यों शुरू हुई, जबकि हम देखते हैं कि जो स्पेन और जो पुर्तगाल जो देश थे भौगोलिक खोजों के मामले में सबसे आगे थे वो दोनों देश, और वहाँ सबसे ज़्यादा सोना और चांदी का आयात किया गया था जो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप था वहाँ पे। उतनी समृद्धि होने के बावजूद भी आखिर क्या कारण थे कि औद्योगिक क्रांति जो है ब्रिटेन में ही शुरू हुई थी? तो आइए देखते हैं इसका उत्तर। देखिए, यहाँ कुछ बिंदु आपको दिए गए हैं, इन बिंदुओं को अपने उत्तर में आपको शामिल करना है। तो सबसे पहले हम बात करें कि ये क्रांति ब्रिटेन में क्यों हुई थी, तो एक तो कारण था कि ब्रिटेन में राजनीतिक स्थायित्व था और सुदृढ़ शासन प्रणाली वहां पर स्थापित थी। राजनीतिक स्थायित्व का मतलब वहां जो सम्राट होता था, वहां का जो सबसे प्रमुख कौन, शासन का प्रमुख कौन था? सम्राट होता था। क्योंकि वहां पर राजतंत्रात्मक शासन था तो सम्राट जो है वो शासन का प्रमुख होता था। और वो सम्राट के अधीन ही जो ब्रिटेन, जो पूरा ब्रिटेन था, जिसमें कि हम, आपको पता है ब्रिटेन में स्कॉटलैंड को हम शामिल करते हैं, स्कॉटलैंड हो गया प्लस इंग्लैंड हो गया और इसके अलावा वेल्स हो गया। ये जो तीनों हिस्से थे ब्रिटेन के, ये तीनों ही एक शासन के अधीन थे। तो वहाँ पर शासन का क्या स्थायित्व था, वहाँ राजनीतिक स्थायित्व था, इसीलिए उद्योगों को फलने फूलने में मदद मिली थी। इसके अलावा सुदृढ़ शासन व्यवस्था भी वहाँ थी। तो पहली बिंदु आपको जो अपने उत्तर में शामिल करना है वो यही है कि वहाँ राजनीतिक स्थायित्व और सुदृढ़ता थी शासन के अंदर। अब देखते हैं कि एक समान कानून व्यवस्था थी पूरे ब्रिटेन में, जो था एक तरह की कानून व्यवस्था है, सभी जो उद्योग थे उन पर एक समान कानून व्यवस्था लागू थी पूरे ब्रिटेन में। इसके अलावा जो मुद्रा अर्थव्यवस्था है और खुली बाजार प्रणाली भी वहां पर थी। मुद्रा अर्थव्यवस्था को काफी विकास हो सकता है। हम देख चुके हैं कि सत्रहवीं शताब्दी में ब्रिटेन में या पूरे यूरोप में मुद्रा अर्थव्यवस्था का काफी प्रचलन हो चुका था। और इसका प्रमुख कारण था कि जो नई दुनिया की खोज हुई थी, अमेरिका महाद्वीप की खोज हुई थी, उसके बाद वहाँ से जो सोना चांदी की उपलब्धता थी काफ़ी बढ़ गई थी। इसकी वजह से यहाँ मुद्रा अर्थव्यवस्था को काफ़ी बढ़ावा मिला था और मुद्रा अर्थव्यवस्था को बढ़ावा मिलने से मुद्रा के प्रचलन की वजह से क्या हुआ कि जो लोगों की अतिरिक्त आमदनी थी उसे खर्च करने के लिए उसे उन्हें और अधिक विकल्प मिल गए थे और इसीलिए इस अतिरिक्त जो उनकी आमदनी थी और जो मुद्रा थी उसकी वजह से उद्योगों को काफ़ी प्रोत्साहन मिला था। इसी वजह से जो औद्योगिक क्रांति की शुरुआत यहाँ पर होती है। इसके अलावा खुली बाजार प्रणाली वहाँ पर थी। बाजारों पे जो बाजार व्यवस्था थी उस पर सरकार का अत्यधिक हस्तक्षेप नहीं था, एक तरह से खुले बाजार व्यवस्था थी, तो प्रतिस्पर्धा के लिए उन्हें एक अच्छा माहौल मिला हुआ था। एक और बात है, इंग्लैंड की जो भौगोलिक स्थिति है वो बहुत महत्वपूर्ण थी। हम देखते हैं कि इंग्लैंड जो है भौगोलिक स्थिति का मतलब एक तो जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के मार्ग थे वहाँ पर वो स्थित था। अटलांटिक महासागर जो है उसका काफ़ी बड़ा तट इंग्लैंड के पास था। और इसके अलावा जो त्रिकोणीय जो व्यवस्था थी अर्थव्यवस्था, त्रिकोणीय जो अंतर्राष्ट्रीय बाजार था उसमें इसकी बहुत, लंदन जो शहर था उसकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका थी। त्रिकोणीय व्यवस्था के बाद हम ये समझते हैं कि वेस्ट इंडीज की तरफ से जो व्यापार होना था या फिर अफ्रीका की तरफ से जो व्यापार होना था और इंग्लैंड से जो, यूरोप से जो व्यापार होना था, उसकी जो प्रमुख धुरी था वो लंदन था। इसी वजह से इसकी जो भौगोलिक स्थिति है उसने भी काफ़ी प्रोत्साहन दिया इस औद्योगिक क्रांति को इंग्लैंड में ही होने के लिए। इसके अलावा इंग्लैंड के पास विशाल बाजार उपलब्ध थे। बाजार का मतलब उसके पास बहुत बड़ा साम्राज्य था, एक औपनिवेशिक साम्राज्य था, तो वो अपने तैयार माल को वहाँ पर बेच सकता था। वो जितना ज़्यादा अत्यधिक जो माल तैयार होता था या जो माल था उसको वहाँ पर वो निर्यात कर सकता था और वहाँ से कच्चे माल का वो आयात कर सकता था। तो कच्चे माल के आयात के लिए और तैयार माल के निर्यात के लिए उसके पास बड़े उपनिवेश थे। इसी वजह से उस ये जो औद्योगिक क्रांति थी इसको काफ़ी बल मिला था। तो औपनिवेशिक साम्राज्य की जो भूमिका थी वो भी महत्वपूर्ण भूमिका रही इसमें औद्योगिक क्रांति के विकास में। अब देखते हैं जो कृषि क्रांति, ये बहुत महत्वपूर्ण है। कृषि, ऐसा माना जाता है दोस्तों कि औद्योगिक क्रांति से पहले कृषि क्रांति हुई थी। तो कृषि जो क्रांति है उसने सबसे ज़्यादा प्रोत्साहन दिया था औद्योगिक क्रांति को। इसकी वजह देखिए औद्योगिक क्रांति से पहले ये संपन्न हो गई थी। औद्योगिक क्रांति जो हुई उससे पहले इंग्लैंड में कृषि क्रांति हो चुकी। कृषि क्रांति का मतलब दोस्तों ये था कि जो इंग्लैंड का जमींदार वर्ग था या जो सामंत वर्ग था वहाँ का, उसने क्या किया, जो उसकी जो भूमि, उसका जो मुख्य संपत्ति हुआ करती थी और उसके आसपास जो छोटे-छोटे खेत थे उनको उसने खरीद लिया था, उन पर अधिकार कर लिया था। इसकी वजह से क्या हुआ कि जो पूरे आसपास के जितने भी जो खेत थे उनको मिलाकर एक खेत यानी चकबंदी कर दी गई। सभी जो बड़ी छोटे-छोटे खेत थे उनको मिलाकर एक बड़ा फार्म हाउस बना लिए जाते थे। इसकी वजह से क्या होता है, यहाँ पर कृषि बड़े स्तर पर कृषि की जा सकती थी। एक तो बात ये हुई, और दूसरी बात थी कि इन खेतों में कृषि करने के लिए उन्होंने जो नवीन तरीके थे, नए तरीके, जो नई तकनीक थी उनका इस्तेमाल किया, नई तकनीकों का इस्तेमाल उन्होंने किया इन खेतों के लिए। तो इन दोनों ही चीज़ों से एक तो जो छोटे-छोटे खेत थे वो समाप्त हो गए थे, और दूसरी बात है इन खेतों में कृषि करने के लिए नई तकनीक का इस्तेमाल किया गया था। इन दोनों ही वजह से इन खेतों पर काम करने वाले जो कृषक थे वो भूमिहीन हो गए। तो एक तो भूमिहीन कृषक तैयार हुए बहुत, भूमिहीन कृषक बन गए। और एक जो इन खेतों में जो चारागाह थे, यहाँ पर जो पशु चलाने पर पशु चराने वाले जो लोग थे वो भी बेरोजगार हो गए। तो काफ़ी मात्रा में यहाँ से कृषक और जो पशु चालक थे वो बेरोजगार हो गए थे। और वो बेरोजगार होकर वो कहाँ पहुँचे, वो जो आसपास के जो शहर थे, जो नगर थे, वहाँ वो पहुँचे। तो ये जो भूमिहीन लोगों की वजह से जो शहर थे जहाँ उद्योगों का विकास हो रहा था और उन्हें अत्यधिक श्रम की आवश्यकता थी, तो वो सस्ता श्रम इन्हें इसकी वजह से मिला। तो ये जो कृषि क्रांति हुई थी इसकी वजह से ही इस औद्योगिक क्रांति को बल मिला, या यूँ कह सकते हैं कि जो सस्ता श्रम था, श्रम की पूरी पूर्ति यहाँ से उन्हें हो गई थी। इसके अलावा जनसंख्या वृद्धि और मांग में तेजी भी हुई और भूस्वामियों का लाभ और उपयोग हेतु जो पूंजी थी वो यहाँ पूंजी की मात्रा जो थी वो बहुत महत्वपूर्ण थी, क्योंकि जो लंदन था या फिर कह सकते हैं कि जो इंग्लैंड था वो वित्त का एक प्रमुख स्रोत था पूरे यूरोप के लिए। तो यहाँ पूंजी की अत्यधिक मात्रा उपलब्ध थी उनके पास। इसके अलावा लोहे और कोयले, एक और महत्वपूर्ण बात है कि लोहा और कोयले की जो प्रचुर भंडार है, हम देखेंगे कि वो यूरोप में सबसे ज़्यादा ये जो लोहे और कोयले के जो भंडार थे वो एक जगह ही थे इंग्लैंड में। तो इनकी जो प्रचुर मात्रा भी एक तरह से औद्योगिक क्रांति के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है जो ब्रिटेन में हुई है। तो ये कारण प्रमुख थे जिनको हम औद्योगिक क्रांति की शुरुआत मान सकते हैं कि ब्रिटेन में ही आखिर औद्योगिक क्रांति की शुरुआत क्यों हुई। इन कारणों को आप शामिल कर सकते हैं। कृषि क्रांति बहुत महत्वपूर्ण है, ध्यान रखिएगा, कृषि क्रांति को आप जरूर शामिल करना है। इसके अलावा लोहे और कोयले के जो प्रचुर भंडार थे वो भी वहाँ थे। भौगोलिक स्थिति है इंग्लैंड की, उनको भी आपको ढंग से शामिल करना है। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न संख्या दो है, डर्बी परिवार का लोह तकनीक में योगदान बताइए। लोह तकनीक में इनका क्या योगदान था? हम देखते हैं दोस्तों जो प्रथम चरण है औद्योगिक क्रांति का, वो जो है उसमें लोह उद्योग की महत्वपूर्ण भूमिका है। लोहा, कोयला और वस्त्र उद्योग जो है उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो डर्बी परिवार जो था उसने किस प्रकार लोह तकनीक में योगदान दिया, आइए देखते हैं। देखिए डर्बी परिवार जो है उसने लोह तकनीक, लोहे को गलाने की जो तकनीक थी, लोहा गलाने की तकनीक जो थी उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी उन्होंने। लोहा गलाने की जो तकनीक थी उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, क्योंकि इससे पहले जो लोहा था वो काठ कोयले के सहायता से जलाया जाता था। काठ कोयला, काठ कोयले की सहायता से उसे जलाया जाता था। लेकिन अब जो डर्बी परिवार ने कई ऐसे आविष्कार किए, वो कौन कौन से आविष्कार, तीन लोग हैं इसमें, इनको हम प्रथम डर्बी कहते हैं, द्वितीय डर्बी कहते हैं और तृतीय डर्बी। इन्होंने क्या क्या योगदान दिया वो आपको उत्तर में शामिल करना है। कौन कौन से आविष्कार इन्होंने किए और उन आविष्कारों की वजह से क्या क्या परिवर्तन आए, उनको अपने उत्तर में शामिल करें। प्रथम डर्बी की बात करें तो 1709 ईस्वी में इन्होंने दमन भट्टी का आविष्कार किया था। याद रखें, इन्होंने दमन भट्टी का आविष्कार किया, जिसमें क्या किया उन्होंने, कोक कोयले का प्रयोग किया। इससे पहले काठ के कोयले का इस्तेमाल किया जाता था लोहे को गलाने के लिए, जो कि एक तरह से उसके बाद क्या होता, काठ का जो कोयला होता था वो जल्दी एक तो ज़्यादा ऊष्मा नहीं देता था और उसको जो परिवहन किया जाता था उसमें वो टूट फूट जाता था। इसकी वजह से जो कोक कोयला था ये क्रांतिकारी परिवर्तन था लोह तकनीक के लिए। तो धमन भट्टी के आविष्कार में कोक कोयले का इसमें इस्तेमाल किया। इसकी वजह से क्या हुआ कि उच्च गुणवत्ता का लोहा प्राप्त किया जाना आसान हो गया। अब इसके बाद उच्च गुणवत्ता का लोहा प्राप्त किया जाने लगा। इसके बाद द्वितीय डर्बी की हम बात करें तो द्वितीय डर्बी ने क्या किया, ढलवा लोहे से उन्होंने पिटवा लोहा बनाने की तकनीक का विकास किया।
ये बहुत महत्वपूर्ण थी। ढलवा लोहे से पिटवा लोहा बनाने की तकनीक का विकास किसने किया? द्वितीय डर्बी ने किया। इसके बाद तृतीय डर्बी की बात करें तो उन्होंने विश्व का पहला लोहे का पुल बनाया था। ये बहुत महत्वपूर्ण योगदान उनका। वो कहाँ बनाया उसने? उन्होंने कोलब्रुक डेल जो जगह है सेवर्ण नदी पर, वहाँ उन्होंने विश्व का पहला लोहे का पुल बनाया था। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि जो डर्बी परिवार है उसकी महत्वपूर्ण भूमिका है लोह तकनीक के इस्तेमाल में, और ये एक तरह से क्रांतिकारी भूमिका है जिसने कि जो औद्योगिक क्रांति था उसको काफ़ी बल दिया था, जो पहला चरण था उसमें। अगला प्रश्न लेते हैं, प्रश्न संख्या तीन, वस्त्र उद्योग में हुए प्रमुख आविष्कारों का उल्लेख कीजिए। वस्त्र उद्योग जो है उसमें कौन-कौन से आविष्कार हुए थे? ये भी पहले चरण से ही संबंधित है, वस्त्र उद्योग का संबंध भी पहले चरण से ही है। तो वस्त्र उद्योग में हुए प्रमुख आविष्कारों का उल्लेख कीजिए, कौन-कौन से आविष्कार इसमें हुए थे। देखिए वस्त्र उद्योग में होने वाले प्रमुख आविष्कार आपको यहाँ दिए गए। मैं जैसे बताया आपको कि आप अपना उत्तर जो है वो चाहे पैराग्राफ लिखें, चाहे आप पॉइंट वाइज लिखें, बिंदुवार लिखें, कैसे भी, लेकिन ये जो चीज़ें हैं ये जरूर उसमें शामिल होगी, या फिर आप इन तीनों चारों बिंदुओं को भी अगर लिख देंगे तो भी पर्याप्त होगा उसके लिए वो। तो पहली बात करें कि एक तो उड़न तुरी करघा पहला आविष्कार ये था, जिसे हम flying shuttle machine, flying shuttle loom कहा जाता है। इसका आविष्कार किसने किया? ये किया था जॉन के ने। इसका 1733 ईस्वी में इसका आविष्कार किसने किया? जॉन के ने इसका आविष्कार किया। उसके बाद हम देखते हैं स्पिनिंग जेनी जो है, कताई की जो मशीन थी स्पिनिंग जेनी, और स्पिनिंग जेनी पर ज़्यादातर जो महिलाएँ और बच्चे काम की, याद पता रहना चाहिए कि स्पिनिंग जेनी जो मशीन हुआ करती थी या जो कताई की मशीन हुआ करती थी उस पर मुख्य रूप से महिलाएँ और बच्चे ही काम किया करते थे। तो स्पिनिंग जेनी जो मशीन है यानी कताई की मशीन है, उसका आविष्कार जेम्स हरग्रीव्स ने किया सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी के अंदर। इसके बाद देखते हैं कि वाटर फ्रेम जो धागा बनाने वाली मशीन थी, वाटर फ्रेम, उसका आविष्कार किसने किया? उसका किया रिचर्ड आर्कराइट जो है, उन्होंने इसका आविष्कार किया सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में। इसके बाद देखते हैं कि जो म्यूल है, धागा काटने काटने की जो मशीन हुआ करती, धागा काटने की मशीन थी म्यूल, म्यूल नाम की मशीन थी, उसका आविष्कार किसने किया? उसका सैमुअल क्रॉम्पटन जो थे, क्रॉम्पटन, सैम, सैमुअल क्रॉम्पटन जो थे, उन्होंने इसका आविष्कार किया और सत्रह सौ उन्यासी ईस्वी में इसका आविष्कार उन्होंने किया। इसके बाद हम देखते हैं कि वो पावर लूम, ये बहुत महत्वपूर्ण आविष्कार था। पावर लूम जो मशीन थी, इससे पहले हैंडलूम की मशीनों का इस्तेमाल किया जाता था, हैंडलूम का इस्तेमाल किया जाता था। कपड़ा बनाने के लिए जो मशीनों की जगह पहले हैंडलूम यानी हाथ का इस्तेमाल, हाथ से लोग कपड़ा बुनते थे, लेकिन ये जो पावर लूम है यानी शक्तिचालित करघा अब इस्तेमाल किया जाने लगा, इससे ज़्यादा मात्रा में कपड़ा बुना जाने लगा। तो इसका आविष्कार किसने किया? एडमंड कार्टराइट जो थे उन्होंने इसका आविष्कार किया सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी में। तो ये जो महत्वपूर्ण आविष्कार हैं वस्त्र उद्योग में, ये आपको अपने उत्तर में शामिल करने हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं, औद्योगिक क्रांति के दौरान रेलवे में हुए बदलावों पर प्रकाश डालिए। रेलवे में क्या-क्या बदलाव हुए? रेलवे एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है पूरे औद्योगिक क्रांति के दौरान। एक इसने परिवहन का सस्ता साधन और तेज साधन उपलब्ध कराया था रेलवे ने। तो इसमें क्या-क्या बदलाव आए थे उन पर हमें बात करनी है।
देखिए, एक तो पहली बात है, इसमें प्रथम भाप चलित रेल इंजन का आविष्कार, जिसे रॉकेट कहा जाता है, इसको आप शामिल करना है, उसका आविष्कार हुआ अठारह ईस्वी में। स्टीफेंसन ने उसका आविष्कार किया। इसकी वजह से जो रेलवे था, वो जो रेल की आवाजाही थी उसमें तेजी आ गई थी और इससे ज़्यादा से ज़्यादा माल का वहन किया जा सकता था। एक तो शक्ति, शक्तिशाली इंजन हुआ करते थे, दूसरा रेलवे में तेजी भी आ गई थी इससे। अब रेल परिवहन के क्षेत्र में कई विकास हुए, उनकी बात करें तो वर्ष भर उपलब्ध, एक तो खास बात यह थी कि रेलवे जो था वो वर्ष भर उपलब्ध रहने वाला साधन था परिवहन का। लेकिन इससे पहले हम देखते हैं कि हम नहरों का इस्तेमाल किया गया था या जहाज़ों का इस्तेमाल किया जाता था सामान को ढोने के लिए, जो भारी सामान होता था। लेकिन जब रेलवे का आविष्कार हो गया तो और नहरें जो थी केवल साल के कुछ महीनों में बिल्कुल बंद हो जाती थी, तो जहाज़ों से आयात निर्यात करना बिल्कुल समाप्त हो जाता था। लेकिन रेलवे जो था वो वर्ष भर उपलब्ध रहने वाला साधन हुआ करता था। इसके अलावा ये सस्ता भी था, सस्ता था और तेज था। ये जहाज़ों की तुलना में, जहाजरानी उद्योग की बात करें या नहरों में जो जहाज़ चलते थे उनकी तुलना में ये एक तो सस्ता साधन हुआ करता था और दूसरी बात है बहुत तेज हुआ करता था, जितना ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी वहाँ पर ही सामान को पहुँचा सकता था। इसके अलावा माल और यात्री आवागमन में भी आसान था ये, और लंबी दूरी की जो यात्राएं थी वो भी रेलवे से आसानी से की जा सकती थी। इसके अलावा रेलवे पटरी और भाप इंजन का आविष्कार भी किया गया। रेलवे पटरी और रेलवे पटरी का आविष्कार, जो पहले क्या था कि जो लकड़ी की जो पटरी थी, लकड़ी का जो इस्तेमाल किया जाता था इसके लिए, लेकिन बाद में जब लोहे का आविष्कार हुआ या लोहे को गलाने की जो नई नई पद्धतियां जब सामने आ गई तो उसके बाद लोहे का इस्तेमाल इसमें रेलवे पटरी में किया जाने लगा। और इसके साथ ही जो भाप का आविष्कार भी, जब भाप, भाप का आविष्कार हो गया तो भाप की शक्ति का आविष्कार हुआ, उसके बाद भाप इंजन जो रेलवे था उसमें भाप इंजन का भी इस्तेमाल किया जाने लगा। इसके अलावा हम देखते हैं कि रेलवे और औद्योगिकरण का दूसरा चरण प्रारंभ होता है। हाँ, ये रेलवे ही है जिसने कि औद्योगिकरण का दूसरा चरण शुरू किया। जब रेलवे का आविष्कार हो गया, रेलवे में एक नई तकनीक सामने आई तो औद्योगिकरण का दूसरा चरण यहाँ पर शुरू होता है। यूँ कह सकते हैं कि जो औद्योगिक क्रांति है उसको उसके प्रथम चरण से दूसरे चरण में जो लेने ले जाने वाला था वो कौन था? रेलवे ही था। रेलवे द्वारा नहरों का स्थान ले लिया गया। हमने देखा कि क्या रेलवे के जो फायदे थे उनकी वजह से अब नहरों का इस्तेमाल कम से कम किया जाने लगा और रेलवे ने उसका स्थान ले लिया। अब रेलवे के में कौन कौन से जो प्रमुख आविष्कार हुए उनको अगर हम शामिल करें तो एक तो रेल इंजन जो था पफिंग डेविल, ये एक प्रमुख रेल इंजन था, इसका आविष्कार किया था रिचर्ड ट्रेविथिक जो थे उन्होंने इसका आविष्कार किया था 1771 से 1833 के बीच इनका कार्यकाल है। अब 1814 ईस्वी में रेल इंजन, एक ब्लचर नाम का रेल इंजन का भी आविष्कार किया गया, उसे किसने किया? जॉर्ज स्टीफेंसन ने वो इंजन बनाया था। और इससे पहले हम रॉकेट इंजन की भी बात कर चुके हैं। सर्वप्रथम 1825 में एक 1825 ईस्वी में स्टॉकटन और डाल्टिंगन जो शहर थे उनके बीच रेलवे चलाई गई। लगभग 15 मील का प्रति घंटे की रफ्तार से ये रेलवे चली थी।
इसके अलावा जो ब्रिटेन था उसमें दो रेल उन्माद के युग भी आए। रेल उन्माद के युग का मतलब यहाँ रेलवे को काफ़ी गति मिली, रेलवे का काफ़ी विकास हुआ। तो दो, पहला जो छोटा चरण था रेलवे का वो था 1833 ईस्वी से लेकर अठारह ईस्वी के बीच, और दूसरा जो चरण था वो बड़ा रेल उन्माद कहा जाता है, वो था अठारह से लेकर अठारह ईस्वी। तो दो बड़े रेल उन्माद के युग जो है ब्रिटेन में आए, इनकी वजह से रेलवे का काफ़ी विकास हुआ और उसने औद्योगिक क्रांति को काफ़ी बल दिया। अब लेते हैं दोस्तों हम निबंधात्मक प्रश्नों को। निबंधात्मक प्रश्नों में है औद्योगिक क्रांति के दौरान हुए विरोध आंदोलनों, औद्योगिक क्रांति के दौरान हुए विरोध आंदोलनों की रूपरेखा प्रस्तुत कीजिए। हमने देखा था कि इसके अंतिम चरण में हमने देखा था कि जब औद्योगिक क्रांति हुई तो उसकी वजह से काफ़ी ऐसी परेशानियाँ जो मजदूर वर्ग था उसको हुई। इसके अलावा जो महिलाएँ थी और बच्चों, बच्चे थे उन पर काफ़ी विपरीत प्रभाव पड़ा था, क्योंकि जो कारखाने थे वहाँ पर जो परिस्थितियाँ थी काम की वो ठीक नहीं थी। वहाँ ना तो काम के घंटे निश्चित थे और ना ही उनके पर्याप्त मजदूरी महिलाओं और, और बच्चों को दी जाती थी। तो इसकी वजह से काफ़ी विरोध आंदोलन शुरू हुए। लेकिन इन विरोध आंदोलनों के जो पृष्ठभूमि थी उसमें क्या-क्या कारण प्रमुख थे उनकी बात हम करते हैं। यहाँ उनके बारे में आपको विस्तार से बता रहे हैं। तो उत्तर में आपको क्या-क्या चीज़ें शामिल करनी होती है। विरोध आंदोलन की अगर हम बात करें तो ये जो विरोध आंदोलन थे ये फ्रांसीसी क्रांति से प्रभावित थे, याद रखिएगा। ये जितने भी आंदोलन है ये फ्रांसीसी क्रांति से प्रभावित थे, क्योंकि उस समय सत्रह सौ नवासी अठारहवीं शताब्दी का युग है ये। सत्रह सौ नवासी का जो दौर है उसमें फ्रांसीसी क्रांति हो रही थी और उसके जो आदर्श थे उन्होंने बाकी जो पूरी दुनिया के देश थे या जो यूरोप के देश थे उनको प्रभावित किया था कि वो भी आंदोलन के माध्यम से अपनी भूमिका निभा सकते हैं सरकार में या सत्ता में। तो फ्रांसीसी आंदोलन जो हुआ उसके जो मूल्य थे स्वतंत्रता, समानता और भाईचारा, उन्होंने काफ़ी प्रभावित किया। एक तो ये कारण इसका प्रमुख है। इसका पृष्ठभूमि में ये क्रांति थी जिसकी वजह से जो यूरोप का या इंग्लैंड का जो मजदूर वर्ग था वो आंदोलित हुआ इस चीज़ों के लिए। इसके अलावा इंग्लैंड में भयावह कार्य परिस्थितियाँ, सबसे प्रमुख कारण ये था कि जो इंग्लैंड में जो कारखाने थे वहाँ की जो कार्य परिस्थितियाँ थी बहुत भयानक थी, बहुत भयावह थे, जिनकी वजह से ये, जिनकी वजह से ये क्रांति हुई, जिनकी वजह से ये औद्योगिक क्रांति हुई थी, उन, उनके जो परिणाम थे वो बहुत भयावह थे। यानी कि वहाँ जो माहौल था फैक्ट्रीज़ के अंदर या कारखानों में बहुत ही विशेषकर बच्चों और स्त्रियों के लिए बहुत भयावह माहौल था। इसके अलावा जो श्रमजीवी थे वो अपने मताधिकार का प्रयोग भी कर, मताधिकार का आंदोलन चला रहे थे। वो अपने मत, वो चुनाव में भाग लेने का या फिर जो वोट डालने का जो अधिकार था उसके लिए वो काफ़ी आंदोलन कर रहे थे। तो ये भी एक प्रमुख आंदोलन उस समय चल रहा था। इसके अलावा सरकार की जो प्रतिक्रिया की थी वो बहुत महत्वपूर्ण बात है कि सरकार ने इन आंदोलनों के विरुद्ध एक तरह से प्रतिक्रिया, दमन की प्रतिक्रिया शुरू कर दी। सरकार ने विशेष रूप से इन आंदोलनों के खिलाफ दमन की प्रक्रिया शुरू की, दमन की, और कोशिश की कि आंदोलन को दबाया जाए। और इसके अलावा इंग्लैंड और फ्रांस के बीच हुए युद्ध से अर्थव्यवस्था में काफ़ी मंदी आ गई थी। इस समय इंग्लैंड और फ्रांस के बीच काफ़ी युद्ध हो रहे थे, जिसकी वजह से जो ज़्यादातर जो पैसा था औद्योगिक क्रांति के दौरान आया हुआ वो वहाँ खर्च हो रहा था। और इसकी वजह से क्या हुआ कि अर्थव्यवस्था जो थी उसमें काफ़ी मंदी का दौर आ गया था, लोगों में बेरोजगारी आ गई थी, मांग काफ़ी कम हो गई थी। इसकी वजह से भी लोगों, जो लोग थे उनका जो गुस्सा था वो जाहिर था।
इसके बाद सत्रह सौ पचानवे ईस्वी का एक जुड़वा अधिनियम लेके आई सरकार। सत्रह सौ पचानवे जब इतने बड़े आंदोलन हो रहे थे तो सरकार इस बीच में सत्रह सौ पचानवे में एक जुड़वा अधिनियम भी लेके आई। उस अधिनियम के द्वारा सरकार ने कोशिश की कि जो लोगों लोगों को ये इस अधिनियम के द्वारा एक रोक लग, भाषण के द्वारा या लेखन के द्वारा, भाषण या लेखन के द्वारा सम्राट की या संसद की आलोचना करने पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई। और इसके अलावा जो सार्वजनिक बैठकें थी और विरोध प्रदर्शन थे, उन पर भी इसके माध्यम से रोक लगा दी गई। तो जुड़वा अधिनियम था, उसकी वजह से भी लोगों के अंदर गुस्सा था। इस तरह का जो दमनात्मक जो कार्रवाई थी और अभिव्यक्ति की जो आज़ादी थी, उसको सरकार ने रोक दिया था। इसकी वजह से भी लोगों ने आंदोलन करना शुरू कर दिए। इसके अलावा जो पुराना भ्रष्टाचार था, उसके विरुद्ध भी लोग सड़कों पर आ गए थे। पुराना भ्रष्टाचार की बात हमने कही थी। पुराने भ्रष्टाचार से मतलब है जो राजतंत्र था उसमें, जो राजशाही थी और जो कुलीन वर्ग था उसमें जो भ्रष्टाचार व्याप्त था। इसके अलावा जो संसद हुआ करती, संसद में जो भ्रष्टाचार था उसके खिलाफ भी लोगों ने गुस्सा व्यक्त किया और आंदोलन चलाया। इसके अलावा एक और कानून था कॉर्न लॉज, इसका भी विरोध किया, क्योंकि इस कॉर्न लॉज के माध्यम से क्या किया गया, ब्रिटेन की संसद ने जो अनाज के आयात पर, अन्य देशों से अनाज के आयात पर पूरी तरह से उन्होंने रोक लगा दी। तो अनाज के आयात पर रोक लगाने से, और उस समय क्योंकि भुखमरी की स्थिति थी ब्रिटेन में, बेरोजगारी बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, तो लोगों ने इसका, इस कॉर्न लॉज का विरोध किया था। और ये कॉर्न लॉज मुख्य रूप से जो वहाँ का जमींदार वर्ग था या कुलीन वर्ग था उसके कहने पर बनाया गया था। तो इस प्रकार कॉर्न लॉज भी एक प्रमुख कारण था लोगों के विरोध का। इसके अलावा शहरों और कारखानों में बढ़ती कामगार जनसंख्या, और एक खास बात, ये जो आंदोलन हुए इसको बल देने वाली एक बात और थी दोस्तों कि जब औद्योगिक क्रांति हुई तो जो शहरों की जनसंख्या थी उसमें जो अधिकांश हिस्सा, अधिकांश जो भाग था वो कामगार वर्ग का था, जो काम करने वाले लोग थे, मजदूर वर्ग थे, उनका भाग था। और जब मजदूरों को लगा कि उनकी संख्या अत्यधिक बढ़ गई है तो उन्हें अपनी जो मांगे थी और शक्ति से और सामर्थ्य के साथ रखने का मौका मिला। तो इसकी वजह से भी ये जो बढ़ती हुई जनसंख्या थी मजदूरों की, इसने भी काफ़ी योगदान दिया इन विरोध आंदोलनों में। इसके अलावा इंग्लैंड में ब्रेड के लिए दंगे हुए। एक खास बात है, काफ़ी भूखमरी की स्थिति जब इंग्लैंड में आ गई थी, विशेषकर जो फ्रांस और इंग्लैंड के बीच जब युद्ध हो रहा था, तो उस समय सत्रह सौ पचानवे से लेकर 1840 ईस्वी तक कई दंगे हुए, जिन्हें ब्रेड के लिए दंगे कहा जाता है। तो ब्रेड के लिए काफ़ी दंगे हुए थे। इसके अलावा चकबंदी की पद्धति और विरोध आंदोलन, हमने देखा था कि जो कृषि क्रांति हुई थी ब्रिटेन में, उसकी वजह से हालांकि इस कृषि क्रांति ने औद्योगिक क्रांति को बल दिया था, लेकिन इसके बावजूद भी इस क्रांति की वजह से लोग बेरोजगार हो गए थे। और जब लोग बेरोजगार हो गए थे, उन्होंने अपने रोजगार के लिए मांग की, इसके विरुद्ध उन्होंने आंदोलन चलाया। हालांकि इसकी वजह से काफ़ी बड़ी संख्या हम देखते हैं शहरों में आ गई थी और वहाँ उद्योगों के लिए एक सस्ता श्रम उपलब्ध हो गया था, जिसने औद्योगिक क्रांति को बढ़ावा दिया था। लेकिन लोगों की जो परेशानियाँ थी, जब वो शहरों में भी आ गए तब भी उनकी परेशानियाँ कम नहीं होती। और उसकी वजह यह थी कि जो वहाँ मशीनीकरण, जो उद्योग, जब वो लोग शहरों में आ गए कृषि क्रांति की वजह से गांव छोड़कर, और वहाँ जब उन्होंने देखा कि वहाँ भी उनके लिए उतने ही अधिक मात्रा में बेरोज रोजगार है वो उपलब्ध नहीं है, क्योंकि मशीनों की वजह से उन व्यक्तियों का स्थान मशीनों ने ले लिया था। जैसे हम देख रहे हैं कि बुनकरों को, जो बुनकर वर्ग था, उसकी न्यूनतम मजदूरी की मांग को लेकर उन्होंने आंदोलन किया था, क्योंकि वस्त्र उद्योग में नई नई मशीनें आ जाने की वजह से बुनकरों का जो व्यवसाय था वो बिल्कुल ठप हो गया था, इसीलिए उन्होंने भी इस आंदोलन में भाग लिया।
इसके अलावा जो मशीनीकरण का और विरोध आंदोलन हमने अभी आपको बताया, एक और आंदोलन यहाँ हुआ लुडिज्म आंदोलन, उसने भी काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी इन विरोध आंदोलनों में। और इस इस आंदोलन को चलाने वाले थे जनरल नेड लुड। 1811 से लेकर 1817 ईस्वी के बीच इन्होंने ये विरोध आंदोलन का नेतृत्व किया था। अब इसके अलावा पीटर लू का नरसंहार भी हम कहते हैं, जब लोग अपनी विभिन्न मांगों को लेकर इकट्ठा हुए तो सरकार ने एक दमनात्मक कार्रवाई चलाई और इसे हम पीटर लू के नाम से जानते हैं, जो कि 1819 ईस्वी में हुई। तो इस प्रकार से जो आंदोलन हुए ब्रिटेन ब्रिटेन के अंदर, विशेषकर यूरोप के अंदर, ये आंदोलन बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। काफ़ी जो इस, इन आंदोलनों के बाद ही सरकार इस बात के लिए मजबूर हुई कि जो फैक्ट्रियों का जो माहौल है, जो वहाँ का वातावरण है, उसको ठीक करने के लिए कानून बनाए जाएँ। आइए अब दूसरा प्रश्न लेते हैं। दूसरा प्रश्न है, औद्योगिक क्रांति के दौरान बच्चों तथा स्त्रियों की स्थिति में सुधार के लिए बनाए गए प्रमुख कानूनों का उल्लेख कीजिए। अभी हमने जो पिछला प्रश्न था उसमें देखा था कि किस तरह से विरोध आंदोलन हुए, और ये विरोध आंदोलन क्यों हुए थे? क्योंकि कारखानों में जो स्थितियां थी, परिस्थितियां थी, वो बहुत ही भयावह थी, और विशेषकर जो स्त्रियां और जो बच्चे थे उनके लिए काम की परिस्थितियां बहुत खतरनाक थी। तो इन्हें इन्हें दूर करने के लिए सरकार ने कौन-कौन से सुधार कानून, सुधार करने के लिए कौन-कौन से कानून सरकार लेके आई, उनके बारे में आपको अपने सूत्र में बताना है। तो कानूनों का जरिए सुधार कौन कौन से हुए, हमें कौन कौन सी चीज़ें शामिल करती है। पहला हमें लिखना है 1819 का अधिनियम। 1819 का अधिनियम, उसके द्वारा सरकार ने क्या किया, 9 वर्ष से कम आयु वाले बच्चों के काम पर प्रतिबंध लगा दिया गया। एक तो जो 9 वर्ष से छोटे बच्चे, कम आयु के बच्चे होते थे, उन्हें कारखानों में काम पर प्रतिबंध लगा दिया गया। दूसरी बात थी, जो 9 से 16 वर्ष तक के जो बच्चे थे, 9 वर्ष तक के बच्चों को तो रोक लगा दी गई, लेकिन 9 से 16 तक के जो बच्चे थे उनके लिए भी काम के घंटे निश्चित कर दिए गए कि कितने घंटे काम करना है उनके। इसके बाद दूसरा कानून आया 1833 ईस्वी का अधिनियम। इस अधिनियम में क्या व्यवस्था की गई मुख्य रूप से, इसमें 9 वर्ष से कम आयु वाले जो बच्चे थे उनके लिए रेशम की फैक्ट्रियों में ही कार्य करने के लिए कहा गया। तो 9 वर्ष से जो छोटे बच्चे थे, पहले तो अधिनियम से रोक लगा दी गई, लेकिन जब मांग की गई कि उन बच्चों को काम करें, तो वहां कहा गया कि जो केवल रेशम की फैक्ट्रियों में ही उन बच्चों से काम लिया जा सकता है। इसके अलावा जो फैक्ट्री निरीक्षक की व्यवस्था को लेकर भी काफ़ी मांग की जा रही थी, तो इनकी भी व्यवस्था करने का प्रयास किया गया। इसी बीच सरकार ने इन तमाम जो मजदूरों की मांगें थी और महिलाओं और बच्चों के लिए जो कार्य परिस्थितियां उनमें सुधार की जो मांगें थी, उनको लेकर 1842 ईस्वी में सरकार ने एक आयोग बनाया। 1842 ईस्वी का खान आयोग, जिसे कहते हैं खान आयोग, उसका खान आयोग का गठन किया। और इस आयोग ने वास्तविक परिस्थितियों का जब अध्ययन किया कारखानों में जाकर, तो इसके आधार पर इसने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। और इसकी रिपोर्ट के आधार पर ही 1842 ईस्वी में कोयला और खान अधिनियम आया। कोयला खान अधिनियम एक लेके आई सरकार, और इसके माध्यम से सरकार ने कहा कि 10 वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं और स्त्रियों के काम करने पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई, पाबंदी। 10 वर्ष से कम आयु के बच्चे, पहले 9 वर्ष की आयु हमने देखा था 1819 का जो अधिनियम था, लेकिन इस अधिनियम में एक वर्ष और बढ़ा दी गई कि 10 वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं उन्हें फैक्ट्रियों में काम के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। और इसके लिए स्त्रियों के काम की पाबंदी, स्त्रियों के भी काम के, विशेषकर जो खाने थी, कोयले की जो खाने थी, उनमें स्त्रियों के काम पर पाबंदी लगाई गई कि स्त्रियों से वहां पर रोजगार नहीं लिया जा सकता।
इसके बाद दोस्तों अठारह ईस्वी का फील्डर्स फैक्ट्री अधिनियम लेके आई सरकार, फील्डर्स फैक्ट्री अधिनियम लेके आई। इसमें क्या किया गया, स्त्रियों और बच्चों के लिए काम के जो घंटे थे वो निश्चित कर दिए गए और अब क्या कर दिया गया, दस घंटे प्रतिदिन केवल निश्चित कर निश्चित कर दिया गया कि केवल स्त्रियां और जो बच्चे हैं उनसे अधिकतम दस घंटे ही काम लिया जा सकता है। इन काम तमाम तरह के जो कानून बने, लेकिन इन कानूनों की काफ़ी कमियां भी थी, वो भी अपने उत्तर में आपको शामिल करनी है। जैसे कि इसमें कहा जाएगा कि जो फैक्ट्री निरीक्षक बनाए गए थे उनमें काफ़ी वो उन्हें काफ़ी कम वेतन मिलता था। इसकी वजह से जो फैक्ट्री निरीक्षक थे वो जो कारखाना मालिक थे उनसे मिल जाते थे और वो भ्रष्टाचार करते थे। तो भ्रष्टाचार जो थी इन कानूनों की एक प्रमुख कमी थी, क्योंकि भ्रष्टाचार को दूर करने के लिए सरकार ने ऐसी कोई व्यवस्था इन कानूनों में नहीं की थी। तो इस प्रकार दोस्तों आज हमने ये जो अध्याय नौ है इसके सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा कर ली है। पिछले भाग में हमने इसके वस्तुनिष्ठ और अति लघुत्तरात्मक प्रश्नों पर चर्चा की थी, आज हमने इसके लघुत्तरात्मक और निबंधात्मक प्रश्नों पर चर्चा की है। तो इस प्रकार ये अध्याय हमने समाप्त कर लिया, अध्याय नौ। और इस अध्याय में हम हमने पूरा औद्योगिक क्रांति जो थी उसमें कौन कौन से आविष्कार हुए, वो ब्रिटेन में ही क्यों हुई, इसकी पृष्ठभूमि क्या थी, उसके किस प्रकार के विरोध, बाद में स्त्रियों और बच्चों को लेकर किस तरह के विरोध आंदोलन चले, सरकार ने कौन कौन से कानून उनके लिए बनाए, उन सब बातों पर हमने विस्तार से चर्चा कर ली है। और आगे का जो भाग है, आगे का जो अध्याय है, अध्याय दस, उसमें हम देखेंगे कि जो मूल निवासी थे, विशेषकर अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के जो मूल निवासी थे, उनका विस्थापन किस प्रकार से हुआ जब यूरोपीय लोग वहां पर गए। जब यूरोपीय साम्राज्यवाद या उपनिवेशवाद की वहां स्थापना होती है तो विशेषकर अमेरिका महाद्वीप में, और विशेषकर हम बात करेंगे उत्तरी अमेरिका महाद्वीप में और ऑस्ट्रेलिया जो महाद्वीप था, वहां पर किस तरह की परिस्थितियां उत्पन्न हुई और वहां के मूल निवासियों को इसके लिए क्या क्या, किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ा, उसके ऊपर हम उस अध्याय में चर्चा करेंगे। और तब तक आप अपने पाठ्य पुस्तक से इस अध्याय को पढ़िए, दसवें अध्याय को, और जो आपके मन में प्रश्न आए उन्हें लिख के रखिए और हम उन प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।